कितनी ज़बरदस्त न्यूज़ है, गुड न्यूज़ है। Harmanpreet kaur पे 2 मैचेस का बैन लग गया। इतनी अच्छी न्यूज़ नहीं है ये, मतलब 2 मैचेस का लगा है, 2 के साथ अगर एक 0 होता, 20 मैच होते तो ज़्यादा मज़ा आता। <laughs> देखें, अगर आप हमारी Cricket को गंदा करेंगे ना, आप हमारी Cricket के रूल्स तोड़ेंगे, आप विकेट के ऊपर ऐसे बल्ला मारेंगे, आप अंपायर के साथ बदतमीज़ी करेंगे, आप प्रेजेंटेशन सेरेमनी में दूसरी टीम के कप्तान को ये कहेंगे कि भाई तुम तो अंपायर्स की वजह से जीते हो, जाओ जाके अंपायर्स को लेके आओ, उनके साथ ग्रुप फोटो खिंचवाओ। आप बेसिकली अगर गेम को गंदा करेंगे तो आप पे बैन लगने पे हम बहुत खुश होंगे। गेम से बड़ा कोई नहीं है। मतलब जब विराट कोहली ने, अब बड़े लोग नाराज होंगे, जब विराट कोहली ने NaveenUlHaq को शूज दिखाया था, मैंने तब भी कहा था कि विराट कोहली यहाँ पे गलत है। तब विराट कोहली के फैंस चढ़ गए थे मेरे पे। विराट कोहली के फैंस कहते हैं कि नहीं जी विराट कोहली यहाँ पे ठीक है। मसला ये है कि जब कोई बहुत बड़ा प्लेयर कोई रूल तोड़ता है ना, तो फिर सारे कहते हैं नहीं जी हमारा प्लेयर ठीक है। मुझे हैरानगी है कि India में लोग Harmanpreet kaur के इस एक्ट को डिफेंड कर रहे थे कि नहीं जी आपको नहीं पता वो इस अंपायर ने शाकिब उल हसन के साथ भी ऐसे किया था, शाकिब उल हसन के बारे में बात करें। मुझे बताएं कि ये जो 2 मैचेस का Harmanpreet kaur पे बैन लगा है, जो कि बड़ा कम है, थोड़ा ज्यादा लगना चाहिए था, मतलब इससे वर्स्ट वो क्या करती, उसने विकेट के ऊपर बल्ला मार दिया उछाल के, उसने जाते हुए अंपायर को गालियां निकाल दी, अंपायर को आंखें दिखा दी, दूसरी टीम की कप्तान को बुरा भला कह दिया, प्रेजेंटेशन में बदतमीजी कर दी। Cricket की तारीख में कभी किसी ने प्रेजेंटेशन सेरेमनी में ऐसे बदतमीजी नहीं की। मतलब आप सोचें कि दूसरी टीम की कप्तान खड़ी हुई है और आप उसको कहें कि यार तुम तो अंपायर्स की वजह से जीते हो, मतलब कौन ऐसे करता है यार, कोई ऐसे नहीं करता। मुझे इस चीज में भी हैरानगी है कि बड़े इंडियंस थे जो नीचे आके कमेंट कर रहे थे कि यार we are Indians, we are BCCI, कोई बैन नहीं लगेगा, हम देखते हैं कैसे बैन लगेगा। गेम से बड़ा कोई नहीं है भाई। ICC thank you so much, आपने Cricket fans की आवाज़ सुनी। जो गेम को गंदा करेगा, जो गेम के रूल्स के बाहर जाएगा, उसको सज़ा मिलनी चाहिए। अगेन 2 मैचेस का बैन बहुत कम है, थोड़ा ज़्यादा होना चाहिए था, कम अज़ कम रियलिस्टिकली कोई 5 मैचेस का बैन होना चाहिए था और एग्जाम्पल कायम करनी चाहिए, क्योंकि ये बड़ी क्रिकेटर हैं Harmanpreet kaur, और ये जो बड़े क्रिकेटर हैं दुनिया के, विराट कोहली हो गए, शाकिब उल हसन हो गए, Harmanpreet kaur हो गए, ये जब ऐसी हरकत करते हैं सो इनको सजा देना बड़ा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इनको जब आप लटकाएंगे ना तो आप आने वाली जनरेशन को मैसेज देंगे कि भाई गेम को गंदा नहीं करना है, क्योंकि गेम की रिस्पेक्ट करना बड़ी इंपॉर्टेंट है, गेम के रूल्स के अंदर रहना बड़ी इंपॉर्टेंट है। सो Cricket fans के लिए बड़ी अच्छी खबर है कि Harmanpreet kaur को बांग्लादेश के खिलाफ गलत हरकत करने पे बैन कर दिया गया है 2 मैचेस के लिए।